फ्रेंड्स आज हम एक ऐसी सब्जी लेकर आ रहे हैं जिसमें होता है कार्वोहाइड्रेट्स, बिटामिन सी, बिटामिन बी कमप्लेक्स, मैंगनेसियम, पॉर्टेसियम और फास्फुरस इतनी भारी मातरा में ये लापकारी तत्व होते हुए भी कुछ लोग इससे बचते हैं और आलू को बदनाम करते हैं लेकिन आलू बहुत ही पाइदेवंद है, बहुत ही लापकारी है, इसे सही तरीके से खाये जाए और इसे अकेला खाये जाए इसे तलने से और तेली पदारतों में भूनने से इसमें हानिकारा होता है इसे अकिला खाय जाए तो बहुत लाब का रही है हम चर्चा कर रहे हैं इस आलू की अब हम इसके वारे में बिस्तार से चर्चा करेंगे क्या क्या लाब हैं क्या क्या फायदे हैं तो फरेंट्स, यदि आपने तो आप सबस्क्राइब करते हैं, तो कर्पया सबस्क्राइब करने, और फरेंट्स करने science करें, और फरेंट्स में और हम कुछ करने है और सब से पहले लेते हैं चेहरे की संदरता बढ़ाने में यह आलू को पीस लीजिए और चेहरे पर लेब लगाएए और उसके दो औरे बाद दो दिजीए तो चहरा साफ हो जाए गा और चहरे पर निखा रहाएगा चमक बढ़ेगी बहुत ही लाब कारी पर या प्रियोग är जल काट कर लगाईए जले हुए स्थान पर या पीस कर लगाईए तो इससे बहुत लाब मिलता है वहां पर छाले नहीं पड़ते हैं और वहां पर सीतलता प्रदान करता है आलू और ठंडग मिलती है यह बहुत लाब कारी है यदि किसी को खासी है तो खासी के लिए बहुत लाब करें बैसे तो लोग कहते हैं कि आलू खाने से खुझली होती है लेकिन यह खुझली में भात लाप कर रहे इसकी पत्ति लीजिए और पत्तियों को रश निगा लिए और खुझली वाले पर बार बार लगाईए ऐसे करने से खुझली नश्ट हो जाती है खुझली खत्म हो जाती है तो फ्रेंड्स हमने आलू के बारे में आपको प्रियोग बताएं आप अवसे कीजिए बहुत लाब करी है और आलू को हम यह कहते हैं कि हमेशा इसे साधरन रूप से खाईए उबा नुक्सान देता है वैसे खाली जो आलू है बहुत लाब कारी है और इसके साथ साथ हम आपको यह लाब को न खाईए लू नुक्सान देता है अशके कहाने से ड componर ऑजाते हैं यह वीडियो चाहित्व और अगले वीडियो में फिर बिलते